नमस्कार, आपके साथ मैं रोहित कुमार, आप News4Nation पर। सातवें चरण का चुनाव संपन्न हो गया है bihar में और अब इंतजार है चार जून का जब चुनावी नतीजे आएंगे। और इसी बीच सातवें चरण के ही दौरान जो है बड़ी खबर सामने आ रही है पटना के patliputra lok sabha सीट से, जहां पर Ram Kripal Yadav बीजेपी के प्रत्याशी के तौर पे चुनाव लड़ रहे थे, दूसरी तरफ misa bharti चुनाव लड़ रही थी और उसी दौरान मसौढ़ी के पास जो है Ram Kripal Yadav के काफिले पर हमला की जाने की खबर सामने आ रही है। बताया जा रहा है कि बाल बाल बच गए हैं Ram Kripal Yadav, उनके काफिले पर फायरिंग की गई, ऐसी खबरें भी सामने आ रही हैं। हालांकि इस पूरे मामले पर आधिकारिक तौर पर कोई भी बयान या पुष्टि जो है वो नहीं सामने आया है। Ram Kripal Yadav के करीबी लोगों ने कहा है कि क्योंकि वहां पर सुबह से तनाव था, Ram Kripal Yadav जो है उस इलाके में जब पहुंचे तो अचानक से उनके काफिले के ऊपर हमला कर दिया गया, जिसमें Ram Kripal Yadav जो है वो बाल बाल बच गए, ऐसी खबरें सामने आ रही हैं। आपको बता दें कि मामला पटना के मसौढ़ी थाना क्षेत्र का है, जहां पर अपने संसदीय क्षेत्र में भ्रमण करने के लिए पहुंचे Ram Kripal Yadav के आसपास ये जो है इस तरह से घटना हुई है। जानकारी के मुताबिक शाम को के वक्त में ये जो है घटना जो है वो हुई है, जब चुनाव अपने आखिरी दौर पे कह सकते हैं कि था। Ram Kripal Yadav की गाड़ी पर अज्ञात लोगों ने जो है वो गोली चलाई, ऐसी खबरें भी सामने आ रही हैं, जिसमें Ram Kripal Yadav बाल बाल बच गए हैं। तस्वीरें दिखा रहे हैं आपको किस तरीके से। देखिए पुलिस जो है इस घटना के सामने आने के बाद से जो है वहां पर एक तरीके से कहें कि तमाम चीज़ों को देख रही है और जांच कर रही है। बता दें कि मौजूदा सांसद भी हैं Ram Kripal Yadav, पाटलिपुत्र से पिछले बार misa bharti को चुनाव हरवाया था, इस बार भी उनका मुकाबला misa bharti के साथ में है और वहां पर ही ये लड़ाई जो है वो देखने को मिल रही है। हालांकि कारण क्या कुछ ये बहुत स्पष्ट नहीं हो पा रहा है। हमने वहां के अधिकारी से भी बात करने की कोशिश की है तो वो भी जो है अभी फिलहाल उनसे संपर्क नहीं हो पाया है। Ram Kripal Yadav के जो करीबी लोग हैं वो कह रहे हैं कि वहां पर जो है वोट डालने के दौरान कुछ गड़बड़ी हुई थी, जिसकी शिकायत लगातार Ram Kripal Yadav के पास आ रही थी और उसी शिकायत के मद्देनज़र जब वो वहां पे पहुंचे थे तो उस दौरान जो ये पूरा वाकया जो है वो सामने आया है, जब Ram Kripal Yadav के काफिले पर जो है इस तरीके से हमला किया गया। आपको बता दें कि bihar में आज कुल आठ लोकसभा सीटों पर चुनाव थे, जिसमें से पाटलिपुत्र सीट भी है। करीब करीब जो है जो अंतिम जो आंकड़े चुनाव आयोग की तरफ जारी किए गए हैं उसके हिसाब से करीब चौवन फीसदी के आसपास में मतदान जो है यहाँ पे हो चुका है और यहाँ पर सीधा मुकाबला रामकृपाल वर्सेस misa bharti के बीच में है। इसके पहले भी लालू यादव की दूसरी बेटी रोहिणी आचार्य जो कि सारण से चुनाव लड़ रही थी और उनके खिलाफ बीजेपी के प्रत्याशी राजीव प्रताप रूडी चुनाव लड़ रहे थे और वहां पर भी कुछ इसी तरीके की तनाव देखने को मिला, जिसके बाद वहां पे गोलीबारी हुई जिसमें कुछ लोगों की जान भी गई। इस पूरे मामले के बाद पुलिस ने वहां पे कई दिनों तक इंटरनेट सेवाओं को बाधित रखा और कई लोगों की गिरफ्तारियां जो हैं उस इलाके में की गई। और उसके बाद देखिए जब अब आज अंतिम चरण की जो वोटिंग थी patna में, जब Ram kripal yadav और misa bharti आमने सामने थी patliputra lok sabha सीट से, तो इस तरह की जो खबरें हैं वो सामने आ रही हैं। जब Ram kripal yadav के काफिले पे हमला किए जाने की बात सामने आ रही है, गोलीबारी भी हुई है, ऐसी भी खबरें जो है सामने आ रही है। हालांकि इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं की गई है। फिलहाल इतना ही, देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।